मंजिल ने कहा हौसलों से, जी हाँ मंजिल ने कहा हौसलों से, ये तेरे बस की बात नहीं। तो हौसलों ने मंजिल की आँखों में आँखें डाल के बोला कि हट झूठी, तुम उसको हरा दे, तेरी इतनी औकात नहीं। Hello guys, welcome back to our channel Excel English Zone. एक बार पुनः स्वागत है। तो आज हम लोग आठ मार्क्स इंटरमीडिएट का हो, मैट्रिक का हो या किसी भी विषय का, अगर इंग्लिश अगर आपके सिलेबस में है, एक्सप्लेनेशन है, तो आठ मार्क्स क्लियर होता है। इंटरमीडिएट में एट मार्क्स का आता है भाई। तो आइए देखते हैं कि कैसे चुटकियों में आठ नंबर लेके दिखाने वाले हैं। चलिए देखते हैं। तो आपको क्वेश्चन इस तरीके का पूछा जाएगा, explain any one of the following, यानी कि उसमें ए बी सी डी करके चार पांच क्वेश्चन दिया रहेगा। Yes, A B C D चार हो गया। चार में से कोई एक रसगुल्ला देख के आपको explain कर देना है, मतलब व्याख्या कर देना है। हिंदी में लिखते हैं ना जी कि प्रस्तुत पंक्तियां, यस, गद्यांश से लिया गया है, फलाने गद्यांश से लिया गया है जिसको फलाने ने लिखा है। तो ऐसे आप कहते हैं ना, तो उसी तरीके से बहुत आसान होता है भाई। जैसे मान के चलिए कि आपको ये दिया गया, ये आपका क्वेश्चन नंबर दो में ये दिया गया आपको, ये आपको दिया गया, he drank enough and lifted his head dreamily as one who had drunken. तो ये आपको लाइन दे दिया जाएगा। आपको क्या करेगा, लाइन दो तीन लाइन दे देगा और कहेगा कि explain, explain करिए, व्याख्या करिए कि ये कहाँ से आया, इसमें क्या है, कौन लिखा है। तो कैसे करिएगा, हैरान हो जाते हैं ना। सबसे पहले पहचान लीजिए, आप इंटरमीडिएट के स्टूडेंट्स हैं, कोई पहले दूसरे क्लास के तो है नहीं। तो ही ड्रैंक एनफ, यानी कौन पिया भी, कौन पानी पिया है, तो पानी सांप पीने आता है। कौन से चैप्टर में, the snake में, जिसको किसने लिखा है, डी एच लॉरेंस ने लिखा है। तो इतना हम जान गए, यानी कि लाइन को देख के हमको समझ में आ गया कि वो उससे लिया गया है। एक और बात, इसके लिए कंटेंट्स याद रखना जरूरी होता है। कंटेंट्स मतलब कौन सा चैप्टर किसने लिखा है, कौन सा चैप्टर किसने लिखा है, तो इतना बात आपको पता होना चाहिए। अगर इतना पता है तो आप लिखेंगे। यहाँ देखिए ऐसे ही लिखना है, कोई भी आए, पोएट्री आए, प्रोज आए, कोई दिक्कत नहीं है, कविता कहानी कहीं से भी दे, ऐसे ही लिखना है, चाहे ऐसे क्यों नहीं हो, ऐसे मतलब निबंध, ऐसे ही लिखना है। These line सबसे पहले सारा भूल जाएंगे, अगर कुछ नहीं आता है तो भी देखें, these lines have been taken from the, इतना तो लिखना ही है आपको, इतना बिल्कुल लिखना है। और देखिए ये तो है पोएट्री, क्या है, पोएट्री है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर पोएट्री लिख देना है। अगर ये रहता प्रोज, अगर ये रहता प्रोज तो आप क्या लिख देते, यहाँ पर प्रोज लिखते, प्रोज मतलब कहानी। अगर निबंध रहता तो आप लिखते ए से, E S S A Y S A, उतना लिख देते। उसके बाद में उस एसे का नाम या फिर उस प्रोज का नाम। तो ये तो पोएट्री है, तो किस पोएट्री से लिया गया है ये लाइन, तो द स्नेक। तो द स्नेक हमने इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिख दिया है। उसके बाद लिखेंगे विच हैज बीन, अब देखिए कविता जब भी रहे तो लिखने को कंपोज्ड कहते हैं, यानी कि रचा गया है। वहीं कहानी रहता नहीं ये द स्नेक, तो यहाँ पे लिखते रिटेन, क्या लिखते हैं, रिटेन बाई। अब ये किसने लिखा है द स्नेक, तो डी एच लॉरेंस। उसी तरह कोई कहानी का नाम होता तो क्या लिखते, दूसरा नाम यहाँ पे लिख देते जो उसको लिखा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर लिखेंगे कि वो कहाँ के थे, तो he was one of the greatest poets, यानी कि ये डी एच लॉरेंस कवियों में से, महान कवियों में से एक थे। कहाँ के, इंग्लैंड के महान कवियों में से वे एक थे। उसके बाद लिखेंगे यहाँ पर पैराग्राफ चेंज करके इन these lines, यानी कि इन पंक्तियों में ही टेल्स अबाउट, इतना तो लिखेंगे। उसके बाद में यहाँ से लिखना चालू करेंगे। देखिए चेंज जहाँ जहाँ करना है मैं क्या कर दे रहा हूँ, अंडरलाइन कर दे रहा हूँ। यस, जहाँ जहाँ चेंज करना है ये सब चेंज करना है आपको। अगर दूसरा लाइन दिया रहता है तो उस लाइन में से ही देख के कुछ लिख देते, लेकिन ये जिसके जिसके नीचे मैंने अंडरलाइन नहीं किया है वो सब चीज़ें देखिए ये भी आपको बदलना है, ये बदलना है। अगर प्रोज रहे तो, लेकिन पोइट्री रहे तो सेम लिखना है, ये सेम लिखना है। मतलब अगर दूसरे पोइट्री का रहता दूसरे चैप्टर का तो आप इधर चेंज करते। तो इस तरीके से आप explain कर सकते हैं और आठ नंबर बिल्कुल हलवा की तरह मंगा सकते हैं। है ना कमाल की बात। अगर कोई भी दिक्कत होता है तो फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और इसी चैनल पर लाइव क्लास इसका, यस इसका लाइव क्लास आधे घंटे का है, जिसमें शानदार मैंने प्रोज पोएट्री सबको बताया है। अगर इससे समझ में नहीं आता है तो उसको खोजो और उससे नोट करो, लिखो, सीखो, तबाही मचाओ और आठ नंबर प्राप्त करो। तो है ना कमाल की बात। तो इस तरीके से आप एक्सप्लेनेशन कर सकते हो और आठ नंबर मंगा सकते हो। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट सेक्शन में लिखना न भूलें। अगर चैनल पे नए विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ठोको, बेल आइकन को प्रेस करो, ताकि जब भी मैं लाइव आऊँ या वीडियो अपलोड करूँ उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन कहाँ जाएगा, आपके पास। बाय बाय, मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, have a nice time to you all. जय हिंद, जय भारत।